Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे Value Based Questions और इसके पहले के जो भी वर्कशीट है वो सारे वर्कशीट के क्वेश्चंस को हमने सॉल्व कर लिया था पिछले वीडियोज़ में, और वो सारे वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो फिर आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो लिंक मिल जाएगा। ओके, तो आइए हम लोग देख लेते हैं क्या कहा गया क्वेश्चन में। क्वेश्चन कहता है Rohit donated one upon five of his monthly income to an non government organisation, जिसको हम लोग शॉर्ट में एनजीओ भी कहते हैं। Okay, working for the education of the girl child. एक ऐसे एनजीओ में डोनेट करता है जो गर्ल चाइल्ड के एजुकेशन पे वर्क करता है। फिर आगे कहता है spend one upon four of his salary on food. फिर फूड पे कितना स्पेंड किया, one upon four. One upon three on rent, rent पे one upon three and one upon fifteen on the on other expenses. Okay, ये तो बता दिया गया है खर्चे। He is left with rupees nine thousand, उसके बावजूद भी उसके पास नाइन थाउजेंड रुपीज़ बच जाता है। अब हम लोगों से कहता है फाइंड रोहित से मंथली सैलरी। रोहित का मंथली सैलरी क्या है ये हमको निकालना है। What values of Rohit are depicted here, और नेक्स्ट लास्ट होगा why is the education specially for girls important. Okay, तो सबसे पहले हम अभी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आइए हम लोग सॉल्व करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे मान लेंगे, लिखेंगे let Rohit monthly salary is X. Okay, let Rohit monthly salary is X. Okay, उस कितना इनकम है उसका, एक्स इनकम है, ठीक है, ये हमने मान लिया। अब हम लिखेंगे देयरफॉर, देयरफॉर टोटल खर्च को हम यहाँ पे नोट करते हैं और कितना सेविंग है और वो सैलरी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल खर्च कितना है, वन अपॉन फाइव, ये देखिए one upon five of his monthly income. तो मंथली इनकम का वन अपॉन फाइव वो एनजीओ में डोनेट करता है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे one upon five of X. फिर हम प्लस करेंगे और इसमें से आप देखिए वन अपॉन फोर जो है वो फूड पे खर्च कर देता है, तो हम लिखेंगे one upon four of X plus करके, फिर हम प्लस करेंगे, ये सारे खर्च को हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, ठीक है। फिर हमारे पास जो अगला है वन अपॉन थ्री, ये खर्च कहाँ पे हो रहा है, रेंट पे, किसका, तो सैलरी का। फिर आगे देखिए अदर एक्सपेंसेस के लिए है one upon fifteen, one upon fifteen of X, जितना इनकम है उसका one upon fifteen other expenses पे खर्च हो रहा है। और इतने खर्च होने के बाद उसके पास नाइन थाउजेंड रुपीज़ बच जाता है। तो ये टोटल खर्चे और जो उसके पास बच गया, ये सभी को हम ऐड कर लेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा ना, उसका टोटल इनकम। तो टोटल इनकम क्या है, एक्स। ओके, अब चलिए हम यहाँ पे आगे क्या करते हैं ना, सभी का एलसीएम ले लेते हैं।
ओके, हम क्या करेंगे, सभी का एलसीएम ले लेंगे। तो आप देखिए इसमें तो अभी आपका एक्स नहीं है, तो अभी आप इसको छोड़ दीजिए। आप यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो भी हैं सभी का आप क्या कीजिए, एलसीएम लीजिए। तो देखिए फोर, यहाँ पे फाइव है, फोर है, थ्री है, फिफ्टीन है, तो इसका एलसीएम क्या होगा। तो एलसीएम हम लोग जानते हैं लेने के लिए बहुत ही सिंपल वे में हम ले सकते हैं। फोर और फाइव है तो इसका एलसीएम होता है ट्वेंटी। ओके, ट्वेंटी और फिर थ्री का एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा हमारा सिक्सटी, सिक्सटी और फिफ्टीन का एलसीएम तो सिक्सटी। तो हमने यहाँ पे ये देख लिया कि हमारा एलसीएम कितना आ गया, सिक्सटी सभी के नंबर का। आप एलसीएम ले सकते हैं, एलसीएम लेना बहुत ही इजी है। ओके, आप जानते हैं फोर फाइव थ्री और ये फिफ्टीन हुआ। एलसीएम कैसे लेते हैं तो बस आपको डिवाइड कर देना है, ओके, एक एक करके, और आप ये कर सकते हैं बहुत ही अच्छे तरह से। ओके, आप जानते हैं तो आप इसको कर लीजिएगा, ठीक है। और मैं बता दिया कि एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम सिक्सटी आएगा, इसको आप पूरा कर लीजिएगा। चलिए, तो एलसीएम हमारा कितना आ गया, सिक्सटी आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, फाइव से डिवाइड करेंगे सिक्सटी को तो कितना आएगा, ट्वेल्व। ट्वेल्व से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व, और ये एक्स उसके साथ रहेगा तो ये ट्वेल्व एक्स हो गया। फिर यहाँ से डिवाइड किए तो फिफ्टीन, फिफ्टीन को फिर यहाँ मल्टीप्लाई किए तो ये हमारा हो गया फिफ्टीन एक्स। फिर यहाँ पे देखिए ट्वेंटी मिलेगा तो ट्वेंटी एक्स हमारा यहाँ पे आ जाएगा, और यहाँ पे हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे हमको मिल जाएगा फोर एक्स। ओके, और ये हमारा जो है नाइन थाउजेंड अभी हम यहाँ पे रख देंगे और एक्स को अभी हम राइट साइड रहने देते हैं। सभी को ऐड कर लेते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो इसको ऐड करेंगे, देखिए ये ट्वेल्व है और ये फिफ्टीन है, ऐड होके क्या हो गया ट्वेंटी सेवन। फिर उसमें हम ट्वेंटी एट किए तो फोर्टी सेवन, तो ये हमारा कितना हो गया फिफ्टी वन एक्स, और ये हमारा डिवाइड में कितना रहेगा सिक्सटी। फिर हमने यहाँ पे नाइन थाउजेंड को नोट कर लिया और ये हमारा एक्स। ओके, अब हमारा अगला स्टेप क्या होगा, तो देखिए ये हमारा एक्स है और इसमें भी हमारा एक्स है, तो ये एक्स वाले टर्म हो गए, हम इसको एक साथ रखेंगे और जो ये हमारा नाइन थाउजेंड है इसको हम राइट साइड लेके चले जाएंगे। तो हम कुछ इस तरह से नोट कर सकते हैं, आप ज़रा देखिए, हम इसको ऐसे लिखेंगे, आ, ये हमारे पास है कितना नाइन थाउजेंड, ठीक है। तो अभी हम x को बाईं ओर ले लेते हैं, तो ये हमारे पास हो गया fifty one x divide by sixty, और x को हमने ले लिया लेफ्ट साइड, तो ये हमारा x माइनस में आ जाएगा।
इसको हमने क्या किया, लेफ्ट साइड लिया है। ओके, अब नाइन थाउजेंड को हम राइट साइड लेके चलते हैं तो ये हमारा माइनस में आ जाएगा राइट साइड जा कर के, ठीक है। अब देखेंगे हमको यहाँ पे क्या मिल जाएगा ना, फिर से हमारा x के नीचे वन है तो सिक्सटी और वन का एलसीएम हमको क्या मिल जाएगा, सिक्सटी मिल जाएगा। क्लियर। अब हम क्या करेंगे ना, सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा और वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी वन एक्स ही आएगा, ठीक है। वन से डिवाइड किए सिक्सटी, सिक्सटी से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लिए तो हमको सिक्सटी एक्स मिल जाता है और ये हमारा नाइन थाउजेंड माइनस में है चूँकि राइट साइड लेके गए हैं। अब आपके पास क्या होता है, इसका डिफरेंस लेना है तो इसका डिफरेंस आपको मिल जाएगा माइनस नाइन एक्स और ये आपका सिक्सटी। कैसे, तो अभी देखिए ये हमारे पास सिक्सटी एक्स माइनस में था और फिफ्टी वन हमारा प्लस में था, तो डिफरेंस लेने के बाद जो जिसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा है, है ना, एब्सोल्यूट वैल्यू जिसका ज़्यादा होगा उसका साइन देना है। ये हम लोग देख चुके हैं पिछले वर्कशीट्स में। तो ये हमको माइनस नाइन हंड्रेड मिल गया। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो आइए हम कर लेते हैं। यहाँ वन से मल्टीप्लाई करेंगे और इसका सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे। तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में नाइन एक्स ही रह जाएगा और इसको हम इधर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, माइनस में नाइन थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाय सिक्सटी। अब हमको x का वैल्यू चाहिए तो x को लिखेंगे और ये माइनस नाइन को हम राइट साइड लेके जाएंगे। तो चूँकि माइनस नाइन को हम राइट साइड लेके जाएंगे तो ये यहाँ पे भी मल्टीपल में है, राइट साइड आके डिवाइड में बन जाएगा। ओके, अब यहाँ पे हम कैंसिल कर लेते हैं, माइनस से माइनस कैंसिल, नाइन से ये नाइन कैंसिल, तो यहाँ पे हमको वन थाउजेंड और वन थाउजेंड और सिक्सटी को मल्टीप्लाई किए तो ये कितना हो गया आप देख लीजिए सिक्सटी थाउजेंड। ओके, तो ये सिक्सटी थाउजेंड क्या आ गया इसका मंथली सैलरी। तो हम यहाँ पे नोट कर लेंगे, therefore Rohit monthly salary is rupees sixty thousand. Okay, और ये हमारा आंसर हो गया। और इस तरह से हमने इसको यहाँ पे सॉल्व कर लिया है। ओके, चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बी और सी को भी हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे बी नंबर पे हम लोग लिखेंगे काइंडनेस, और कहा गया था what value of Rohit are depicted here, तो काइंडनेस नेचर। और दूसरा जो सी नंबर था उसमें कहा गया था why is the educational specially for girls important, तो हम लिखेंगे for the overall development of girls. Okay, girls का डेवलपमेंट हो इसलिए गर्ल्स एजुकेशन ज़रूरी है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे Value Based Questions को सॉल्व कर लेते हैं। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.